Malhotra जी जरा प्लीज इधर आएं और दर्शक जानना चाहते हैं कि आखिर आप अंदर गए थे तो आपने क्या देखा? आप अंदर गए थे, आपने क्या देखा?
पूरा सब मलबा जो है गिरा हुआ है, जाने का रास्ता बंद है, जाने का रास्ता बनाया जा रहा है और उसमें 50 से अधिक लोगों के दबे होने की संभावना है। अंदर कुछ ऐसे परिवार के मेरे लोग हैं, उनसे मेरी बात हुई है, अभी वो जीवित हैं और मलबा पूरा गिरा हुआ है और उधर उस तरफ से जो शव निकल रहे हैं उनको दूसरी तरफ से निकालने का काम हो रहा है। यहाँ पूरा रास्ता बंद होकर के काम हो रहा है। तेजी के साथ ये अभियान अगर चल जाएगा तो जो दबे हुए लोग हैं वो जिंदा निकल आएंगे।
अच्छा, आमिर हैदर जो AICC के जो मेंबर रहे, वरिष्ठ नेता हैं, उनका बताया जा रहा है सेफ है,
हाँ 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 हाँ, सेफ है वो, उनसे मेरी बात हुई है। हैदर अब्बास साहब जो पार्टी के प्रवक्ता हैं, उनके पिता हैं वो, और वो हाँ जो कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता हैं और उनके बेटे सपा के प्रवक्ता हैं अब्बास हैदर साहब, उनसे बात हुई है, वो सुरक्षित हैं।
जिसान हैदर। ये हैं Ravidas Mehrotra, जिनका कहना है कि जिसान हैदर जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, अब्बास हैदर जो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, वो उनके पिता आमिर हैदर सुरक्षित हैं। और ये एक पूरा और ये माना जा रहा है कि जो घायल हैं उनको दूसरे रास्ते से ले जाया जा रहा है उपचार करने, उन्हें सिविल हॉस्पिटल और बलरामपुर ले जाया जा रहा है।
लोगों के दबे होने की संभावना है, अगर तेजी के साथ कार्रवाई होगी तो अभी लोग जीवित हैं, वो जिंदा निकल सकते हैं।
और
अभी तो जो लोग निकाले जा रहे हैं वो आगे के रास्ते जा रहे हैं, फिर मालूम हुआ कि 3 शव निकले हैं। जी हाँ, हैदर अब्बास साहब जो सपा के प्रवक्ता हैं, उनके पिताजी, उनकी पत्नी, उनके परिवार के लोग अंदर दबे हैं। अभी उनके पिता से मेरी बात हुई है और अभी वो जीवित हैं, ठीक हैं। उन्होंने कहा कि हम लोग मलबे में दबे हुए हैं, जल्दी से हमको निकालने का प्रयास हो तो हम लोग जीवित बच जाएंगे। अभी वहां पर जो रास्ता बंद है, अभी वो लगा करके मशीनें रास्ता बनाने का प्रयास हो रहा है और संभावना है कि 50-60 लोगों के दबे होने की संभावना है। अभी जो लोगों को निकाला गया है, देखा हमने, उसमें लग रहा है कि 3 लोगों के जो है मृत्यु हो गई है और अभी अभियान चल रहा है। अभियान अगर तेजी के साथ हो जाएगा तो जो लोग मतलब फंसे हुए हैं वो लोग बच जाएंगे।
अखिलेश यादव ने रास्ता दे दिए, आपसे बात हुई आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष
जी हाँ, राष्ट्रीय ने कहा है, उन्होंने मुझे भेजा है, मैं उन्हें कहने पर तुरंत यहाँ पर आया हूँ। उनका फोन आया था। सपा के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं हैदर अब्बास साहब, उनके पिताजी, उनकी पत्नी, उनके परिवार के लोग फंसे मलबे के अंदर। जो उनके पिता हैं उनसे मेरी बात हुई है, अभी वो सुरक्षित हैं।
Ravidas Mehrotra जो कह रहे हैं कि उनके खुद एक प्रवक्ता है अब्बास हैदर, और जो मैं कह रहा था
यानी वीरेश, जो लोग अंदर दबे हुए हैं उनसे फोन पर संपर्क हो रहा है, ये माना जाए वीरेश?
जी जी, निश्चित रूप से हो रहा है। खुद ABP Ganga से अब्बास हैदर की बात हुई है। मैंने दर्शकों को बता दिया था आपसे लगभग आधे घंटे पहले कि अब्बास हैदर ने ABP Ganga से बताया कि मेरे वालिद साहब बहुत सुरक्षित हैं और परिवार के कुछ लोग भी जो हैं वो भी सुरक्षित हैं, हम सभी सुरक्षित हैं। ये एक शुभ खबर है। एक बार फिर अपने कैमरामैन को कहूंगा कि यहाँ की गतिविधियों को दिखाएं कि आखिर क्या हो रहा है। और यहाँ पर एक तरीके से अफरा तफरी का माहौल है। पुलिस के लोग हैं, एनडीआरएफ के लोग हैं और तमाम एसडीआरएफ के जवान हैं। कोशिश उनकी यह है कि जान पर खेलकर यहां जान माल की रक्षा की जाए। कोशिश हमारी ये रहेगी कि कुछ और महत्वपूर्ण लोगों से अपनी बात को करूं और दर्शकों को बताऊं कि आखिर यहां क्या चल। देखिए, एम्बुलेंस की गाड़ियां यहां खड़ी की गई हैं। एक बार अपने कैमरामैन से कहूंगा दिखाएं, ये एम्बुलेंस की दो गाड़ियां यहां खड़ी की गई हैं और एम्बुलेंस की गाड़ियां को अलर्ट रखा गया और पीछे के दरवाजे से जो घायल लोग हैं उनको ले जाया जा रहा है। अंदर होम सेक्रेटरी संजय प्रसाद खुद मौजूद हैं, इस पूरे मामले की मॉनिटरिंग कर रहे हैं और खुद मुख्यमंत्री ने भेजा है। जी हां, मुख्यमंत्री इस पूरे मामले पर खुद बहुत अलर्ट हैं और खुद उस बात को लेकर चिंतित हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री ने जो संदेश दिया है यहाँ पर अधिकारियों को और आनन फानन में कहा है कि जो अधिकारी हैं वो जल्द से जल्द मौके पर पहुंचें और जो परेशान लोग हैं, जो घायल लोग हैं, उनकी मदद करें। और मुख्यमंत्री की तरफ से जो यहाँ पर कंपनसेशन दिया गया है उसको भी मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि आखिर मुख्यमंत्री ने क्या कंपनसेशन दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि संदेश दिया है कि एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम जल्दी से पहुंचे, दुर्घटना में घायलों का समुचित उपचार कराया जाए, घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है, राहत और बचाव कार्य का निर्देश दिया है। और इसके अलावा मुख्यमंत्री ने जिला प्रशासन के लोगों को कहा है कि हर संभव मदद घायलों को की जाए, उनके परिजनों को की जाए और ऐसे में जो भी सरकारी सुविधा हो सकती है मुख्यमंत्री के निर्देश पर दिया जा रहा है। घायलों को सरकारी हॉस्पिटल में भर्ती कराया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री और उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक भी अंदर मौजूद हैं, होम सेक्रेटरी संजय प्रसाद अंदर मौजूद हैं, यहाँ की कमिश्नर जो मंडलायुक्त हैं वो रोशन जैकब और यहाँ के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट सूर्यपाल गंगवार, ये सारे लोग मौजूद हैं और इनसे पल पल की जानकारी मुख्यमंत्री कार्यालय ले रहा है, स्वयं मुख्यमंत्री ले रहे हैं। और एक अफरा तफरी का माहौल, पुलिस लगातार यहां पर अनुशासन बनाने की कोशिश कर रही है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।